दोस्तों आप लोग की दिमांड पर आप अप्सक्वाइब से लिए डूस्तों आप देख रहे हैं दोस्तों आप लोग की दिमांड पे आज ये वीडियो बनाया जा रहा है बर्ड फ्लू एवियन इन्फ्लूएंजा के बारे में आपने सुना होगा कि हिमाचल, मध्यप्रदेश, राजस्थान, केरल इन सब जगाओं में हजारों की तादाद में बर्ड पक्षियों के मरने की खबरे आ रही है, मरे हुए पक्षी पाए जा रहे हैं और इनका जब लैब टेस्ट हुआ तो इसमें H5N8 करके एक एवियन इन्फ्लूएंजा बर्ड फ्लू का वाइरस कारण पाया गया यह H5N1 एवियन इन्फ्लूएंजा का ही एक वेरियन्ट है यह पक्षी जो है कई इसमें बार हेड़ेड गूस है कोई गल्स मर रहे हैं क्रोज मर रहे हैं और पिकॉक मर रहे हैं तो यह अलग-अलग पक्षियों को यह नहीं किसी भी प्रकार की बर्ड को अफेक कर सकता है इसी बर्ड को ओने वाली बीमारी है और यह एक बर्ड से दूसरे बर्ड में बहुत जल्दी फैलता है अब इसी वज़े के यह यह निकालती है तो बहुतर ओर्ड निकलता Hack नकर उसकता है और इस प्रदाथ के अंदर मौजूद जगाओ पे जहां पर बर्ड्स कठा रहती हैं जहां पर उनको पाला जाता है जहां वो एक साथ हजारों की तादात में अगर वहां एक को भी हो गया तो वहां सब को हो जाएगा इतनी तेजी से वो फैलता है अब यह एक इशू चल रहा है जिसके वजह से बर्ड्स का इधर से उदर ले जाना मना कर दिया गया है केरल में और बाकी सब जगाओं से पोल्ट्री ट्रांस्पोर्ट रोग दिया गया है व्यूर्ट इसलिया इसलिए इसको वही भी हर रोकना बहुत जरूरी है अच्छी बात क्या है कि यह इंसानों में उतनी आसानी से नहीं फैलता सिर्फ उन इंसानों में फैल सकता है जो infected bird को handle कर रहे हैं या मरी हुई infected bird को handle कर रहे हैं याने infected bird का mass handle कर रहे हैं या infected bird को handle कर रहे हैं तो फिर इसलिए बहुत जरूरी हो जाता है कि ये पूरी इंडिया के या दुनिया भर के birds को ना हो जाए वन्ना कई सारे जो लोग इनको handle करने हैं उनको risk हो जाएगा उनको risk हो जाएगा उनको भी 100% होका ज़रूरी नियुक्त रिसक हो जाएगा लेकिन अगर उनको होता भी है जो bird से इंसान को होता है तो इंसान to इंसान ये नहीं फैलता नहीं फैलता का मतलब नहीं है कि नहीं फैल सकता जी नहीं याद रखिए कोरुना वाइरस भी एक mutated वाइरस है जो हो सकता है जानवर से बैट से चमकाडर से इंसानों में आया हो और फिर इंसान से इंसान में फैल रहा है वैसे ही bird flu के अं कि वह इंसान टू इंसान भी ट्रांस्मिट होने लग जाए कोरोना वाइरस की जैसे यह भी एक पैंडमिक का रूप धारण कर सकता है इसलिए इसको वहीं के वहीं बर्ड को रोकना जरूरी होता है ना की पूरी एक इंडिया में फैले इसा पहले वहीं हो चुका है ऐसा पहले कई बार हो चुका है 2015 में हुआ 2017 में हुआ और यह सिर्फ वाइरस के वज़े से नहीं होता यह तो एक वाइरस है बर्ड फ्लू एक वाइरस है ऐसा 2020 में ही बेक्टेरिया लास्ट यर एक साल पहले मतलब एक साल पहले बेक्टेरिया के वज़े से 12,000 से ज़ादा डक्स मर गए थे वहाँ पे रोमियो नेला करके बेक्टेरिया था अब इस बारी ये वाइरस है ये कन्फर्म किया गया है लैब टेस्टिंग से और इसी लिए जिस भी इलाके में वह ये वाइरस वाले बर्ड पाई जाती है बहुत पकड़के उनको मार दिया जाता है और वो भी योग पकड़के मारते हैं वो भी पूरा प्रिकॉशन लेके पीपी किट पहन के खुद एंटिवाइरल मेडिसन लेके जाते हैं कि गलती से इंसानों करना हो जाए बिकॉज ये इंपोर्टेंट है कि हम इस वाइरस को और चां पहले जाए तो ये समझना जरूरी है कि अगर ये वाइरस फैलता है तो भी इनसान टो इनसान फैलेगा कि नहीं फैलेगा अभी कोई गैरेंटी निया तो आपको अगर होने के चांस होंगे तो कहां से होंगे ज्यादा से ज्यादा हुआ भी ये फैला भी तो बर्ड्स में इनफेक्टिड पोल्ट्री में फैलेगा पोल्ट्री में यहने के मरे हुए बर्ड्स यहने रॉओ मीट दे अन्दर फैल सकता है रॉओ मीट अगर आप मास्क को हैंडल करते हैं और व्यादा करते हैं और उस पका हुए हाथ से आप को ँंब लंक नाग तो आपको चंज सह स वह शर्त है कि वो भी infected bird का पंची का मास हो infected पंची के मास को आपने हैंडल किया और फिर आपने precautions लिए आपने proper हैंडल किया पीपी किट पहन किया गलफ पहन किया तब आपको होने के chances नहीं है और अच्छी बात यह है कि infected मास को भी अगर आप पका के खाएंगे तो उसमें यह virus मर जाता है 70 degree से उपर कहलते हैं यह virus मर जाता है तो पकाने में तो पूरी तरह से अगर पका हुआ आप खाएंगे meat तो आपको कोई खतरा नहीं है तो पका हुआ मास मज आप खा सकते हैं पका हुआ अंडा आप खा सकते हैं अंडे के अंदर भी यह virus होने के chances हो सकते हैं अंडे के उपर शेल के उपर लगा हुआ हो सकता है तो अंडे को धो के handle करें अंदर से पका के खाएं flowing egg या sunshine egg वह थारे अग कच्चे अंडे आदे कच्चे half-fried वाली चीज़े ना खाएं आप अंडे खा सकते हैं आप चिकन खा सकते हैं लेकिन सही से पका के खाएं और पकाते से पहले पकाने के बाद अपनी precautions जो कोरोना वाली precautions है बस वही लेनी है चिकन में कोरोना raw चिकन में कोरोना भी हो सकता है उसमें bird flu भी हो सकता है और इसके लिए सबसे अच्छी बात ये है कि इसके लिए vaccine already है इसके लिए vaccine already मौझूद है H5N1 की vaccine जो के CDC के पास में बनी पड़ी है अगर ये फैला भी तो वो फिर दे दी जाएगी बुरी बात ये है कि ये जो virus है ये कोरुना से बहुत जादा घातक है कोरुना जहां 1-2-3% mortality है ये 50% 70% तक जान जा सकती है अगर ये human to human फैलने लगा तो इसलिए खत्रे वाली चीज है ये घातक है human के लिए जब भी human में होता है इसलिए human में ना हो इनसानों को ना हो ये ज़रूरी है अब इसके भी variations है जब H5N1 नाम का virus है और अब जो पाया गया वो H5N8 है मतलब N1 से N8, N9 ऐसे बहुत सारे variation है और ये H5N8 जो पाया गया है ये actual primary H5N1 से थोड़ा कम घातक है लेकिन फिर भी कोरुना से कई जारा गुना घातक है इसी लिए ये human to human नहीं फैलना चाहिए इसी लिए ये virus पनपना नहीं चाहिए ये सबसे बड़ी बात है इवेन इफ अगर ये virus फैलने लगता है तो और एक अच्छी बात है कि antiviral medicine है जो pre-exposure, post-exposure भी काम करती है 24 गंटे के अंदर, 48 गंटे के अंदर अगर आप इक्सपोज हो गए और आपने ये antiviral medicines ले ली जैसे ocell tamivir, flu vir जो के एक flu के लिए मान लिजे precautionary medicine दी जाती है तो 70-90% तक वो effective है कि आपको कोई serious बिमारी नहीं होगी और इसमें भी flu जैसी simple बिमारी होती है simple जो corona में आपने देखा थोड़ा बहुत बुखार, सर्दी खासी और headache, muscle pain, कभी diarrhea, running nose, throat, throat और बहुत हो गया तो serious होगे तो breathing problem हो सकती है इसके लिए भी आपके सारे वही टेस्ट होते हैं जो corona के लिए होते हैं blood test से लेके और गले का swab निकालके RT-PCR होता है इस बार RT-PCR जो है, यह H5N1 या H5N8 bird flu virus के लिए होता है ना कि COVID-19 के लिए इसके लिए भी treatment antiviral medicines ही है, यह fluvir और दूसरी जो medicine इसमें काम करें एक तो osaltamivir होगी और दूसरी है zanamivir, zanamivir और osaltamivir यह दो antiviral medicines हैं जो diseases जो बहुत जादा serious नहीं होएं उनमें काम करती हैं, serious बीमारी के लिए बाकी सारे जो techniques इस्तमाल किये जाते हैं थोड़ा बहुत steroids, थोड़ा बहुत सास के लिए supportive in admission, वो सारे anti-inflammatory medicines वो सारे दिये जाते हैं लेकिन कोशिश हमें यह करनी हैं कि यह serious हो ही ना, तो best option क्या है, nationwide पूरे इंडिया में surveillance हो कि कहां का और birds को पकड़ पकड़ के उनकी testing की जाए, birds की testing किस-किस bird में, किस-किस इलाके में यह आ गया है because birds migratory होती है, एक शहर से दूसरे शहर उड़के जाके फैला सकती हैं, इसलिए nationwide करना पड़ेगा, surveillance करना पड़ेगा, जिसकी तैयारी हो रही है और हो सकता है कल पर सो यह surveillance किया जाए, और जहां-जहां यह पाए जाएगा, वहाँ पे कुछ एक किलोमेटर के radius या कुछ time radius में culling करनी होगी कलिंग का मतलब है birds को पकड़के कोई वो खुद मरने वाली है, और वो फैला के मरेंगी, इससे इच्छा फिर वो उसको मार देते हैं, unfortunately यह करते हैं, और ताकि यह आदमी और इंसान में ना पहले, तो अगर आप बचना चाहते हैं ऐसी किसी भी चीज से, तो कोविड वाले precautions follow करिए, आपने हाथ अपने धोके इस्तमाल करना है, मास मच्छी अंडा सा सकते हैं, पर सही से पका के खाएं, पकाने से पहले पकाने के बाद हाथ अच्छे से धोले, रौ मीट को हैंडल ना करें, याद रखें, एवियन H5N1 नामक वाइरस है, जो बाकी कोविड के जैसे गहतक रूप ले सकता है, और चांसे अगर आपको हो जाए, तो पचास से सतर परसंट डेडली हो सकता है, इस वीडियो को जादा से जादा फैलाईए, ताकि जो लोग हैं इस नॉलेज के जरूरत जिनको है, उनको मिले और वो प्रिकॉशन्स ले, ताकि ये आप तक ना पह पाई, thank you so much, stay connected, stay healthy.